गुदे इबनिक एब्रिवान, आमी जी टु एइचाज एलसी, डाट मींज, क्लास 10 और 1999 चॉन और परा स्टार्ट करी, 2020 लोई अहां वायसेंस बोर आमी एटार विशाद एटा धुनिया कोई प्राक्टिस करी आशू, गोठी के आजी क्लास और आमी प्राक्टिस करीं, 2005 और 2007 लोई जी केटा वायसेंस डिया होई सिल खे केटा मी एट धुनिया कोई प्राक्टिस करीं, आरो यार अगर वायसेंस और क्लास बोर आमी अल्डेडी कोई दिसू, जोदि तुमालो कर कोणो बाई एटिया लोके सुआ नाई, तेने हले हले खेबोर क्लास और लिंक माई अठाद एकोन वीडियो डेस्क्रिप्शन ओ दिया हाँसे, तुमालो के साहे लब पाई बाई बाई, तेने हले माई एटिया लेट नाखरा कोई, स्टाट कोई दियू, जास तुमालो के मनो जोगई खुनि बाई, शेश्टा कोई बाई, तुमालो के अल्डेडी हाटो सोई जाना, जे क्वेश्आन एठा, जोडि एक्टीबट दिया हखके पाईशिव लोग चेंश कोई बाई आको जुदे पैसिव ओद दिया ठाके तेने हले एक्टिव लोग चैंज कोईब लागी वो किन्टु मेन कताखी नी होल जे क्वेश्चन टो एक्टिव ओद दिया आशे ने पैसिव ओद दिया आशे जोदी एक्टिव ओ दिया आशे ने पैसिव ओद दिया आशे बाको वाइसें टो सब्जेक्ट अब्जेक्ट भार्ब कुन बोर होय है बोर जोदी तुमा लोग कर कन्फुजन ए टिया आशे तेने हले वीडियो खन ओर दिस्क्रिप्चन ओर लिंक दिया आशे तुमालो के है बोड वीडियो साई लबो पारिवा ठीक हसे सो मौय टेने हले टिया स्टाट कोई दियो एक वेस्टन तो लिखा आसे क्वाशन की वाशन लिखा आसे तो अक्टिव वाशन लिखा आसे दिक्वेस्टन लिखा आसे दिक्वेस्टन has been written in active voice now we have to change it into passive voice okay so just change skriveli hali first we have to find out the subject verb and object then we can change it easily so in this sentence the subject is the teacher this is the verb and our copies is the object here this is very simple and easy question so a tm a subject verb object question to active voice लिखा आसे हेखिन आमें बुझिवा पाइलो so a tm a passive law change so passive law change कोरी बुले हले की कोरी बुले हेखिन लिखा आसे हेखिन लिखा आसे तो तुमा लोखे जानाए जितो active voice और object दिया जितो subject बना बुला गीब and in this sentence the object is our copies so we have to make this our copies object as subject in the active in the passive voice so a tm a लिखी लो our copies ok a tm a object याद प्रुछा मा लिखी दिलू a tm a question ले पुनोर बर जाम क्योर करने जाम आमें देखिम दे question दो की टेंसोर लिखा आसे because subject to लिखा बिशाद आमार याद passive voice और helping भरबर प्रोज़न हाए put it a voice और लिखा पालो जे question दो present continuous tensor लिखा आसे m is r 23 भरबर फोट फर्म और भरबर लगट आएन जे जुग होई आसे गोटिके एक टू गठून कार हाए present continuous tensor हाए तोमा लोगो हाटो निखा आसे so आमी बुजा पालो जे question दो present continuous tensor लिखा आसे present continuous tensor z helping verb to be verb है टू लिखी बो लागी बो किल्टू subject अनुहोरी है लिखी बो लागी बो आरो present continuous tensor helping verb तूमा लोगो निखा आए जाना m is r so यह subject हो दिखा आसे आवार कौपी इस दा plural subject so plural subject लोगट होटा आया मी r ब्यभार कुरें so यह आमी की लिखीम r लिखीम is आरो m d लिखीम so यह आमी की लिखीम आवार कौपी इस आर okay यह आमी की लिखीम तूमा लोगे मनन रखीबा यह तूमा लोगे ना आजाना जे 2B verb helping verb लिखार पी शट यह खड़ा एटा बिंग लिखीम B E I N G I repeat it once again जोदी question तो continuous tense ओध हुए G कनो continuous tense हगो पारे continuous tense जोदी हुए तेने हले आमी 2B verb to लिखार पीशट हड़ा बिंग हब्द तु लिखीम so this is the most important point you have to remember it so आमी यह त बिंग लिखीलो B E I N G okay यह बिंग लिखार पीशट हड़ा अगर निशना कोई भर्ब ठाट फर्म लिखी बो लागे तुमा लोके निश्वाई जाना जे जेती आमी active voice टो passive लो चेंज करू ते टी आ हदाए भर्ब ठाट फर्म टो यूज करू So in this sentence the verb is correcting and the main verb is correct आमी character ठाट फर्म लिखें corrected तुमा लोके मनोर रखी बाए भर्ब ठाट फर्म लिखे बाए बोर भर्ब ठाट फर्म लिखे बाए बोर भर्ब नहोए So एक आमी की लिखें corrected आमी भर्ब ठाट फर्म टो लिखे दिलू Our copies are being corrected आमार copies बोर corrected होई असे काया ड़ा? The teacher, teacher हो कलोर ड़ा By याद आमी प्रेपोजिशन लिखें By the teacher So तुमा लोके जोदी बिसोरा तुमा लोके एने कोई लिखे बो पारा Our copies are being corrected यादे तुमा लोके हेक कोई दिवो पारा यादे राखी लो खुद्ध होब 100% हुद्ध होब आरो यादे राखी लोए बेसी भाल होब आरो यादे तुमा लोके बिसोरा जे आरा copies are being corrected by the teacher ते त्यों खुद्ध होब यादे राखी लेए बेसी भाल होब कारणी याद आमी बुझाए पाँजे आमार copy होमू Change, आमारे correct होई आसे तेने हले आमी बुझाए पाँजे copy और कुने correct कोई बो तो जोदि तुमा लोगे भबा कारेक्टरेट लो यमें हेक कोई दो तटब यो खुद्ध होबो आरो जोदि तुमा लोगे भबा गोटेखी नि लिखीदु बाइधी तीचर, that अल्सो भी कारेक्टरेट, okay So, माई अखा कोरीम तुमा लोके हाटो निश्वा बुजिवा पारीशा, जो दी बुजिवा पारीशा तेने हालो कमेंट बाक्षो दियास पुरी लिखीबा, Okay, so, माई दिया स्टुदेंट एक निटामाँ तुमाा लोकांग आनैठा कोता जनांएडियो, जे तुमालोका हार जुबर भायसेन जाएजा से, origins 1990-1999 पारा स्टार्ट कोरी, 2020-schnे लोगी जुबर भायसेन जाएजा से, है बोर भायसेन जार आंशारो return, मोई एकान PDF file बना दीशू और फाइल कान मोर website दोट available हाशे तुमालो के मोर website दोट जाई पेलाई ही फाइल कान download कोई लबो पारीबा और मोर website टो लिखी दीशू मोई आगातो कोई शू www.graduallearning.com एकान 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 वेबसाट दोट तुमालो कोई study materials बुरो बुरो टाटे अवेलेबल आशे जीबर study materials तुमालो कोई हेचे जलसे एक्जामिनेशन अर बाभे इंपोरेंट हा तुमालो के ताटे बाभे हाशे घिक हाशे तो एटी आमाय नेक्स्ट क्वेशन लागवा ही जाऊ यह लिखा हाशे, question number B, my book has been stolen, this is the most important question, आमी 2004-2003-2002 एती दिटा सनार जीकुनवेटा चनात, आमी एतो question हमादान कोरीशु, ताट मीज, अगर सन पुराट, अगर सना question प्रेपाट, एतो question आमी अलड़ेदी सल्प कोरीशु, गोटिके question तो मा एतो explain न कोरीशु, जास्ट माई answer तो लिखीदू, तामालो के अगर विडियो बोर सावा पारीबा, ताट एतो question आलड़ेदी एक्स्प्लेदी एक्स्प्लेदी कोरीशु, most important question तो मालो के साईलोबा, माई answer तो याटे डारेक लिखी दिशु, question तो दिया है, my book has been stolen, so the answer will be here, someone has stolen my book, okay, this is the answer, तो मालो के answer to more अगर class और विडियो बोर सावा ताटे दिया है, करण एक question तो केईबा बारो repeat होई से, गोठी के माई एक्स्प्लेदी ना कोईलो, just answer तो लिखी दिलू, और एक्स्प्लेनेशन और बाबे तो मालो के मार अगर class और विडियो बोर सावा, ताटे तो मालो के एटो question और explanation केनी भालरे, जानिवा पारीबा और बुजिवा पारीबा, यति आमी 2005 और जी दुडा question आसे हे दुडा हमाधान कोईलो, तो मालो के एटो निसा भुजिवा पारीशा, so भुजिवा रे सेस्टाव कोरीबा, यति आमी 2006 और जी दुडा question आसे हे दुडा हमाधान कोरें, so मय पुतमाद first question to ever पोहीट इसू, ये लिखा आसे, our teacher buys books every month this is the question so after going through this question we understood that the question has been written in active voice so likewise so in this sentence the subject is the subject is our teacher and buys is a verb and books is object and this is the extension okay this is the question ethyam change koreh balea ula isu so first ami ki korehim objective po thaman lo yahim passive koreh balea object ho ki diya se books diya se so ami po thaman books likhi loo okay books dikhar piswa te tuma loo ke question to ole punnare bar jama ta dekhhi was a question to ki tenso likha aase that means in which tense the sentence has been written after finding out this tense we will get the helping verb of this particular tense so so ami ya dekhilo je bhaab to diya se bhaarbor fifth form bhaarbor fifth form or that jodhi kuno bhaarbor logat as by yeh zhugwai tha ke hai boar bhaarbor fifth form bhu liqwaa hoi ando tenne kua verb hadae present indefinite tense wo thakke ando tuma loo ke atakata monot rakhi ba jodhi kuno sentence wo tense dhori bo loga hoi tenne halee tumalokke hadae subject or oswo athaka main verb to tumalokke bhaarbor saaba by helping verb to zero dia se head to saaba tenne halee tumalokke tense to bhaarbor e dhori bo pari ba because tense is verb so ami buza palu ze question to present indefinite tense wo likhhaase so present indefinite tense wo to bhaarbor likhhi bool agi boh zhito hale am is are subject diya se books tenne halee kii habo kwaasun ok tumalokke hadao kabo paari sa subject habo ar yare ar hobo so books are ok ette yama kii likhhi bool agi boh verb hathath form likhhi bool agi boh arwo jodhi continuous tense holi etten agar nisna koi tenne halee ami yad kii likhilu hoi bing likhilu hoi so this sentence is not a continuous tense so we we no need to write there bing so ette yama kii likhim tenne halee bharbo thath form likhim this is the verb by the thath form of by is bought so the spelling is b-o-u-g-s-t tumalokke ewa monodrakhiba so books are bought ette yama kii likhim ami by preposition by preposition then subject yara ame object ko edhim ewa tumalokke niswa jana our teacher okuno change nai goti ge our teacher to likhhi diilu and akko extension thakki liyad every day goti ge tomalokke hekhat every day likhhi di ba so this will be the right answer maa ewaa answer to pohid isu books are bought by our teacher every month so this is the right answer jodhi bhujiwa pari sa tene halee niswa yes beli comment ko ewa tene halee mae bhujiwa pari im jay tumalokke hasa kuiye bhujiwa pari sa aru jodhi tumalokke kibaba question ko ewaari thakki tene halee description and more whatsapp number diya ase ba comment box to tumalokke tumalokke question ko ewa diba pari ba b number question to ewa diya ase i do not know his address so agar nisna koi ame find out ko ewa active o dhasene passive o dhasene e to question kiyo dhiya ase question ba ro question to dhiya ase active vayas ho dhasene tene halee kiyo change ko ewa lagi ba passive vayasho change ko ewa lagi ba ma change kini yate ko e dou passive le change ko e dou yate so agar nisna koi kii kori maa ame subject bharb object kini uli aile lom e question to subject dhiya ase i yate main bharb to dhiya ase no and object dhiya ase his address tene halee ekhi ni ki hoi ekhi ni negative kora kaoane ame do not to likhi so that means this sentence is a negative sentence tene kese ehti ame sentence to ewa change ko e dihim so tumalokke abar sinta koraasun sentence to ki haba pari answer kini ok tumalokke hai to sinta kori ba paari sa tene halee pothmaat kii likhi ba lagi ba ame kii kori im pothmaat object to subject bona dhim to yet ki dhiya ase his address so ame pothmaat kii likhi im his address ok ame likhi lho his address likhi lho tarbiswat ame kii likhi ba lagi ame tene zonu kori helping bhavtu likhi ba ba to be bhavtu likhi ba ae question to ki tensor likhi aashe kwa aasun baaru question to present indefinite tensor likhi aashe yad bhavtu dhiya ase bhiwaan form aru negative kora kaunne ame do not likhi shu do do kore parani shu ame main bhavar parani shu actually main sentence to ki aashe kwa aasun baaru main sentence to aashe or that assertive sentence to aashe I know his address pothmaa sentence to any kwa aashe karon assertive sentence var pora hai negative sentence to bona ho hai affirmative sentence var pora hai so ito pothaon affirmative sentence aashe I know his address ito negative kori bolo hai huwa at aami ki kori shu not ita likhi shu aru notar hornmukha zi ehto helping bhavar provejoan ho hai khai ba bae question to zi ehto agaware pora helping bhav na hai so aami no bhavar pora du bhavtu helping bhav ishe ba lo hai shu aru full sentence to te dehyo hoi gol I do not know his address this is the question so ito aami question to aashe to aashe to likhi aashe passive bahaya so ito negative bhavu laghi ba ito ya ito ya dekhha his address ito aami ki likhim 2b bhav likhim aru ehto zi ehto present indefinite tense vay 2b bhav ki habo emisar habo gothi aami emisar or is likhilu karoniyat his address diya ashe so his address is ito ya aami helping bhavtu pa lo artha 2b bhavtu pa go lo so 2b bhavar piso da aami negative not to likhi dihim zi ehto question to negative da se hai kanda aami yat not to likhi di lu so his address is not ehto ya ki likhibbo laghi ba bhavar bhavar thart form likhibbo laghi ba yat raabtu ki diya ashe no diya ashe no thart form habo non ehto thart form likhara bishat preposition likhibbo laga hoi ame ema na hume la ke yata preposition by aashilo zitu haol b hai kentho hako lo bhavar bhavar lagad bhavar preposition viyabara kraana hai ta maa loke ekhi nite manot rakhi bolo shi shita kori ba pa no done kori rakhi ba je non bhavar bhavar lagad artha no bhavar bhavar lagad passive bhavar chandai tu likha hain that means passive bhavar 49 bhavad tu preposition yus kara hain this is the most important point you need to remember it so his address is not known to so his address is not known to me so this is the right answer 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 so my dear student so this is the right answer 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 so my dear student so this is the right answer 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 so this is the right answer